नमस्कार, मैं हूं हिमांशु मिश्रा और आप देख रहे हैं news24. तो लोकसभा चुनाव के नतीजे हर किसी के सामने आ चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी को इस बार बहुमत नहीं मिल पाया है, किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिला है। बावजूद इसके भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी इन चुनाव में बनकर उभरी है। एनडीए को बहुमत मिला है। सरकार बनाने का दावा narendra modi प्रधानमंत्री की तरफ से पेश किया जाएगा। इंडिया की तरफ से कह दिया गया है कि हम सरकार बनाने का दावा पेश नहीं करेंगे। इससे यह स्थिति और भी ज्यादा साफ हो गई है। लेकिन बहुमत हो जाएगा, 400 पार चली जाएंगे एनडीए की सीटें, 370 भारतीय जनता पार्टी पहुंच जाएगी। ये सपना क्यों नहीं पूरा हो पाया? बहुमत का आंकड़ा आखिरकार दूर क्यों रह गया भारतीय जनता पार्टी से? इस सवाल का जवाब इस वीडियो से जानने की कोशिश करेंगे। दरअसल हुआ यह कि हिंदी पट्टी में भारी नुकसान भारतीय जनता पार्टी को उठाना पड़ा और दक्षिण से उसकी भरपाई नहीं हो पाई जिसकी उम्मीद भारतीय जनता पार्टी कर रही थी। उसको ये उम्मीद थी कि एंटी इनकम्बेंसी देखने को मिलेगी, कुछ सीटें कम हो सकती हैं लेकिन उसकी भरपाई कहीं ना कहीं से हो जाएगी। ये भरपाई ना हो पाना ही बहुमत के आंकड़े से भारतीय जनता पार्टी को दूर लेकर जाता चला गया। अब देखिए कैसे, उत्तर की अगर बात करें तो एक सौ उनतीस सीटें जो इस बार भारतीय जनता पार्टी ने जीती हैं, पिछली बार एक सौ तिरासी सीटें जीती गई थी, यानी कि सीधा सीधा चौवन सीटों का नुकसान उत्तर से हुआ है। अब इतना बड़ा गैप आ गया, आप देखिए सीधे उत्तर से इतना बड़ा नुकसान होने की वजह से भारतीय जनता पार्टी सीधे सीधे तीन सौ तीन सीटें थी उसके पास पिछली बार, और वो बहुमत के आंकड़े से बहुत पीछे चली गई अकेले। अब देखिए पूर्व में क्या स्थिति रही। पूर्व में छब्बीस सीटें भारतीय जनता पार्टी ने पिछली बार दो हज़ार उन्नीस में जीती थी, इस बार तीस सीटें जीत ली गई, यानी कि यहां से भरपाई तो हुई चार सीटों की, चार सीटें मात्र यहां से भरपाई हो पाई। लेकिन आप देखिए यहां पे कितना बड़ा आंकड़ा, उसकी भरपाई इन आंकड़ों से, इस चार के आंकड़े से नहीं हो पा रही है, क्योंकि अगर ये चार इसमें जोड़ भी दें तब भी पचास सीटें उत्तर और पूर्व को मिलाकर भारतीय जनता पार्टी नुकसान में ही कही जाएगी। पश्चिम में चलते हैं। पश्चिम में देखिए दो हज़ार उन्नीस में इक्यावन सीटें भारतीय जनता पार्टी ने जीती थी, लेकिन इस बार सिर्फ अड़तीस सीटें ही जीती गई और ऐसे में माइनस तेरह यहां भी हो गया। तेरह सीटों का सीधा सीधा नुकसान भारतीय जनता पार्टी को पश्चिम से भी उठाना पड़ गया। आगे बढ़ते हैं, दक्षिण में आते हैं। दक्षिण में देखिए भारतीय जनता पार्टी को उम्मीद थी कि हमने जो प्रदर्शन पिछली बार किया है उससे और बेहतर प्रदर्शन होगा और ज्यादा सीटें आ जाएंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। दक्षिण से तीस सीटें आई, पिछली बार उनतीस ही आई थी। फायदा सिर्फ एक सीट का हुआ। जो हम भरपाई की बात कर रहे हैं, जो हिंदी पट्टी में नुकसान हुआ, जैसा कि आपने देखा उत्तर से इतना बड़ा नुकसान हुआ, चौवन सीटें चली गई हाथ से, और पश्चिम से देखिए तेरह सीटें चली गई हाथ से, उसकी भरपाई दक्षिण से नहीं हो पाई, सिर्फ एक सीट ज्यादा भारतीय जनता पार्टी जीती है पिछले चुनाव के मुकाबले। पूर्वोत्तर में देखिए चौदह सीटें जीती गई थी 2019 में, इस बार तेरह ही सीटें जीती गई, एक सीट का नुकसान हो गया, यानी कि स्थिति लगभग लगभग वही बनी हुई थी। कुल मिलाकर अगर देखा जाए, ये पूरा आंकड़ा देखा जाए, उत्तर, पूर्व, पश्चिम, दक्षिण, पूर्वोत्तर, इन सबको मिला दिया जाए, इन सभी जोन्स को मिला दिया जाए पॉलिटिकल, तो कुल मिलाकर 303 सीटें 2019 में भारतीय जनता पार्टी ने जीती थी, लेकिन इस बार आंकड़ा 240 पर ही आकर अटक गया, रुक गया। तिरसठ सीटों का सीधे सीधे नुकसान भारतीय जनता पार्टी को हुआ है। यही वजह है कि बहुमत का आंकड़ा तिरसठ सीटें दूर हो गया भारतीय जनता पार्टी से। इसके लिए सबसे बड़ी जिम्मेदारी जो है वो उत्तर की रही, जहां पर एक सौ तिरासी सीटें पिछली बार जीती गई थी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, लेकिन एक सौ उनतीस सीटें ही इस बार जीती गई। चौवन सीटों का भारी नुकसान उत्तर से हुआ है। अब यह नुकसान जब भारतीय जनता पार्टी दक्षिण से नहीं पूरा कर पाई, उसका नतीजा यह हुआ कि 303 240 में कन्वर्ट हो गए और भारतीय जनता पार्टी अपने आप में कमजोर हो गई। सरकार भले भारतीय जनता पार्टी बनाएगी, एनडीए की सरकार बनेगी, लेकिन वो ठसक अब सरकार के अंदर दिखाई नहीं देगी, क्योंकि यह आंकड़ा फिसल कर 240 पहुंच गया। तिरसठ सीटों का नुकसान सीधे सीधे भारतीय जनता पार्टी को हुआ है। अब आगे बढ़ते हैं, अब राज्यवार स्थिति देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर 2019 में बासठ सीटें जीती गई थी और 2014 की बात करिए तो और भी ज्यादा सीटें थी, 70 से ज्यादा सीटें थी जब जीती गई थी, लेकिन उत्तर प्रदेश में बासठ भी घटकर सिर्फ 33 रह गया, यानी कि आधी स्थिति भी नहीं रही, आधी स्थिति हो गई भारतीय जनता पार्टी की उत्तर प्रदेश के अंदर। उनतीस सीटों का भारी नुकसान सिर्फ उत्तर प्रदेश से भारतीय जनता पार्टी को झेलना पड़ा, जो कि एक बहुत बड़ा आंकड़ा है। मध्य प्रदेश चलते हैं। मध्य प्रदेश में 28 सीटें जीती गई थी, इस बार 29 सीटें, यानी कि वहां पर 29 ही लोकसभा की सीटें हैं। क्लीन स्वीप किया गया, एक सीट की भरपाई चलिए मध्य प्रदेश से हो चली। बिहार में आ जाते हैं। बिहार में पांच सीटों का नुकसान भारतीय जनता पार्टी को उठाना पड़ा। इस बार 12 सीटें ही भारतीय जनता पार्टी के खाते में आई। jdu के खाते में भी 12 ही सीटें आई हैं, जबकि jdu ने कम सीटों पर चुनाव लड़ा था भारतीय जनता पार्टी से, और भारतीय जनता पार्टी भी 12 सीट पाई है, जो कि पिछली बार 17 सीटें पाई थी। तो यहां पर भी नुकसान हो गया पांच सीटों का। छत्तीसगढ़ में एक सीट बढ़ी है, यहां पर 10 सीटें इस बार भारतीय जनता पार्टी ने जीती है, पिछली बार 9 सीटें जीती गई थी। आगे बढ़ते हैं, राजस्थान देखते हैं। ये सब बड़े बड़े राज्य मैं बता रहा हूं। राजस्थान में 24 सीटें जीती गई थी 2019 में, लेकिन 2014 में 10 सीटों का फर्क आ गया, 14 सीटें ही भारतीय जनता पार्टी जीत पाई। हरियाणा चलते हैं। हरियाणा में देखिए 10 सीटें 2019 में थी, इस बार 5 ही रह गई। 5 भारतीय जनता पार्टी ने सीटें गंवा दी और वो गई कांग्रेस के खाते में। <clears throat> पंजाब में स्थिति देखिए, दो सीटें थी, इस बार एक सीट भी भारतीय जनता पार्टी के हाथ नहीं लगी, दोनों सीटों का नुकसान हो गया। दिल्ली में सात की सातों सीटों पिछली बार भी भारतीय जनता पार्टी ने जीती थी, इस बार भी जीती। दिल्ली में हंड्रेड का स्ट्राइक रेट रहा, बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया गया भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, इसमें कोई दो राय नहीं है। नॉर्थ ईस्ट सीट पर मनोज तिवारी को सिर्फ रखा गया था, बाकी छह सीटों पर सभी प्रत्याशी बदले गए थे और उसका असर भी देखने को मिला। मनोज तिवारी ने भी, जिनको रिपीट किया गया था, उन्होंने भी कन्हैया कुमार को शिकस्त दे दी। सात की सातों सीटें दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी के खाते में रही, यानी कि यहां ना हार ना जीत, यानी कि यहां पर एकदम बैलेंस चीजें रही, एक भी सीट का ना नुकसान हुआ ना ही भरपाई हुई। अब बढ़ते हैं जम्मू कश्मीर की तरफ। वहां देखिए दो सीटें पिछली बार भी जीती गई थी, इस बार भी जीती गई हैं, कोई बदलाव नहीं। लद्दाख में एक सीट जीती गई है, एक सीट जीती गई थी 2019 में, इस बार एक भी नहीं जीती गई, एक सीट का नुकसान। उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश में क्लीन स्वीप भारतीय जनता पार्टी ने पिछली बार भी किया था, इस बार भी किया है। चंडीगढ़ में एक सीट का नुकसान भारतीय जनता पार्टी को उठाना पड़ा है। झारखंड में ग्यारह सीटें 2019 में जीती गई थी और आठ सीटें इस बार जीती गई हैं। यहां पर तीन सीटों का नुकसान उठाना पड़ा है भारतीय जनता पार्टी को, यानी कि एक सौ तिरासी सीटें जो तमाम राज्यों से आई थी वो 2024 में 128 के आंकड़े पर ही पहुंच गई। इन राज्यों की अगर बात करें, ये करीब 10 राज्य हैं जिनका हमने जिक्र किया, जो कि बड़े-बड़े राज्य हैं। देखिए चार, आठ, बारह, तेरह, चौदह, चौदह राज्यों का जिक्र किया, माफ कीजिएगा। इसमें से 128 सीटें इस बार जीती गई, पिछली बार एक सौ तिरासी सीटें यहां से आई थी, माइनस पचपन, पचपन सीटों का सीधा सीधा नुकसान भारतीय जनता पार्टी को इन राज्यों से ही हुआ है। ये उत्तर के ही ज्यादातर राज्य हैं और इनमें स्थिति कुछ ऐसी रही है कि भारतीय जनता पार्टी 303 थी पिछली बार और इस बार 240 पर ही आकर टिक गई है। तो ये है पूरी कहानी भारतीय जनता पार्टी के बहुमत तक ना पहुंचने की। भारतीय जनता पार्टी बहुमत तक तो नहीं पहुंची है, बावजूद इसके सरकार वो बनाएगी। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के लोग खुश भी हैं, दुखी भी हैं, चिंतित भी हैं कि आखिरकार वो बहुमत तक क्यों नहीं पहुंचे, और बहुमत की सरकार होने की जो ठसक होती है वो एक अलग होती है, लेकिन इस बार वो दिखाई दिखाई नहीं देगी, वो नजर नहीं आएगी। अब सरकार किस तरह से भारतीय जनता पार्टी की तरफ से narendra modi उसको टैकल करेंगे, उसको चलाएंगे, ये उनके लिए भी एक चैलेंज वाली स्थिति होगी, क्योंकि दो बार उन्होंने जो सरकार चलाई है वो पूर्ण बहुमत के साथ चलाई है और जो फैसले लेना चाहते थे उसमें जो गठबंधन के साथी थे वो आड़े हाथों नहीं आते थे, लेकिन इस बार वो बीच में रोड़ा बन सकते हैं तमाम फैसलों को लेकर, क्योंकि बहुमत की सरकार नहीं है। तो ये पूरी कहानी है बहुमत से दूर रहने की भारतीय जनता पार्टी के। आपको क्या समझ में आता है, आपको क्या लगता है ये वीडियो देखकर, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news24.